आज इस वीडियो निर्माण प्रशिक्षन श्रंखला में हम लोग ये जानेंगे और सीखेंगे कि कैमरे की विभिन स्थितियां और घुमाव किस प्रकार के होते हैं और उन्हें कब इस्तेमाल करना चाहिए कैमरा में उपर से लिए जाने वाला शॉट नीचे से लिए जाने वाला शॉट आखों के स्तर वाला शॉट पैन यानि पैनिंग टिल्ट यानि टिल्टिंग और जूम के बारे में हम उदाहरणों के साथ सीखेंगे तो आईए चलते हैं उपर से लिये जाने वाला शॉट जब हमें किसी चीज को उपर से दिखाना होता है तो हम उपर से लिये जाने वाले शॉट का इस्तेमाल करते हैं इस शॉट में कैमरा उपर होता है और शूट करने वाली चीज नीचे होती है कभी-कभी हमें किसी सामगरी या वस्तु को दिखाने की जरूरत होती है जो हम सामने से नहीं दिखा सकते तब हम त्रिपाद को लंबा करके कैमरे से उपर से शॉट लेते हैं उदाहरन के तौर पर अगर कोई किसान दिदी भिंडी का बीज उपचार कर रही है तो उसमें कई सामगरीयों की जरूरत पड़ती है जैसे गौमूत्र, पानी, भिंडी के बीज, वर्मी कमपोस्ट, बीजामृत, सूती कपड़ा आदी कभी-कभी ये सारी सामगरी सामने से दिखाना मुश्किल होता है क्योंकि शाय दर्शकों को ये ना मालूम पड़े कि हर बर्तन में क्या रखा है तब हम उपर से नीचे वाले शॉट का इस्तेमाल करते हैं देखे दिदी, भृंडी के उपचार करने जा रहे हैं भीज एक और उदाहरण है मान लीजे, जीवी का सहेली छोटे बच्चों की माउं को ऊपर से दिये जाने वाले आहार और उसकी मात्रा के बारे में बता रही है तब प्लेट में जो आहार रखा है उसको ऊपर से लिये जाने वाले शौट में दिखाया जा सकता है दाल गला के उसको अंदा देना है वाल के पकल हुआ केला देना है या मान लीजिये बच्चा खाट पे लेटा है और हम उसका चेहरा दिखाना चाहते हैं तब भी हम कैमरा उपर रखे बच्चे का शौट ले सकते हैं नीचे से लिये जाने वाला शौट जब हम किसी चीज को नीचे से दिखाना चाहते हैं तब हम नीचे से लिये जाने वाले शौट का इस्तेमाल करते हैं इस शौट में कैमरा नीचे रहता है मान लीजिये, अगर हमको किसी फसल में लगे हुए रोक को दिखाना है, जो उस पौधे की पत्ती के नीचे लगा, तब हम इस शौट का उप्योग कर सकते हैं इसमें हमें त्रिपाद को बिल्कुल नीचे करके कैमरे को उपर की तरफ करना पड़ता है कभी कभी अगर किसी को प्रभावशाली दिखाना हो, तो भी नीचे से उपर वाले शौट का उप्योग किया जा सकता है जैसे मान लीजिये जीवी का सहेली, यदि कोई खास बात बता रही हैं, कोई संदेश दे रही हैं और हम उनकी बात को और प्रभावशाली बनाना चाहते हैं, तो हम इस शौट का इस्तिमाल कर सकते हैं जब हम लोग स्वैम सहायता समू से जीवी का के दुआरा जुड़े, तो हमारे समू में दीदी और भाईया मिलकर नए नए तरीके अपनाए और लागू करवाए कि देखी दीदी बिचड़ा को जब संसोधन करके लगाईएगा, तो उसका जड़ मजबूत होगा, और फसल अच्छा होगा, और उपज ज़्यादा होगी आँखों के स्तर वाला शौट अब जब मैं आप से बात कर रहा हूँ, तो कैमरा ना उपर है, ना नीचे ये एकदम मेरी आँखों के स्तर पर है, क्योंकि ज़्यादा तर जब हम एक दूसरे से बात करते हैं, तो उसी स्तर पर बात करते हैं जब हम अपने कैमरे को अपने विशय की आँखों के स्तर पर रखते हैं और तब शौट लेते हैं, तब उस शौट को आँखों के स्तर वाला शौट कहते हैं। अगर कोई किसान दीदी बाकी किसानों को किसी खेती के प्रक्रिया पर कोई संदेश दे रही हो, तब हम आँखों के स्तर वाले शौट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी दो लोग आपस में बात कर रहे हैं या कोई किसी समूह को संबोधित कर रहा है, तब हम कैमरा को आँखों के स्तर पर रख सकते हैं और इस तरह आँखों के स्तर वाला शौट ले सकते हैं। यदि लोग बैठे हुए हो, तो भी हम त्रिपाद को नीचे करके कैमरे को उनके स्तर तक लाएं, तो भी हम आँखों के स्तर पर शूट कर सकते हैं। जब तक कोई खास कारण नहों, तब तक उपर से नीचे या नीचे से उपर वाला शौट इस्तिमाल नहीं करते हैं। और आँखों के स्तर वाला शौट ही इस्तिमाल करते हैं। हम अपने वीडियो में सबसे ज्यादा आँखों के स्तरवाले शॉट का उप्योग करते हैं ये थी कैमरा की तीन अलग-अलग स्थिथियां जिने हम शूटिंग के दौरान इस्तिमाल कर सकते हैं अब हम बात करेंगे कि कैमरा किस प्रकार से अलग-अलग दिशाओं में चलाया जा सकता है पैन या पैनिंग जब हम कैमरे को दाएं से बाएं या बाएं से दाएं तरफ घुमाते हैं तो कैमरे के इस संचालन को हम पैन करना या पैनिंग बोलते हैं इसके इस्तेमाल से हम किसी व्यक्ति या किसी चीज को दाएं से बाएं या बाएं से दाएं की तरफ जाते हुए दिखा सकते हैं इसमें हम कैमरे को तरिपात पर कस कर उसमें दाएं से बाएं घुमने वाले लॉक को खोलके उसको दाएं से बाएं या बाएं से दाएं घुमा सकते हैं और बहुत धीरे-धीरे घुमाना होता है हमें पूरी कोशिश करनी होती है कि इस संचालन में किसी भी प्रकार के जटके ना आए उदाहरण के तौर पर अगर दो दीदियां बात करते हुए अपने घर में जा रही है या अपनी फसल देखते हुए खेत के अंदर जा रही है तब हम कैमरे को उनके साथ साथ घुमा सकते हुए इसे हम पैनिंग करना बोलते हैं एक और उदाहरण हो सकता है जब हम गाव या जगहे को अपने दर्शकों को दिखाना चाहते हुए तब भी हम कैमरा को एक दिशा में घुमा सकते हैं तिल्ट या टिल्टिंग कैमरा दाएं से बाएं घुमता है और उपर से नीचे मुडता भी है अब हम यह जानते हैं कि कैमरा उपर से नीचे या नीचे से उपर कैसे और क्यों करते हैं जब हम कैमरे को उपर से नीचे या नीचे से उपर करते हैं तो कैमरे के इस संचालन को हम टिल्ट भी बोलते हैं जब हमें किसी चीज को उपर से नीचे या नीचे से उपर दिखाना हो, तब हम कैमरा को टिल्ट करते हैं. कभी-कभी हम किसी लंबी वस्तु को कैमरे के सामने से पूरा दिखाना चाहते हैं, लेकिन दिखा नहीं पाते हैं. हम टिल्ट वाले शॉट या टिल्टिंग का उप्योग करके इस शॉट को पूरा दिखा सकते हैं. उदाहरण के तौर पर अगर कोई दीदी मुर्गी पालन कर रही हो और हमको अगर पूरा पिंजरा पास से दिखाना हो तब हम टिल्टिंग या टिल्ट वाले शौट का उप्योग कर सकते हैं इसमें हम कैमरे को त्रिपाद पर कस कर सिर्फ मोडने वाला लॉक खुलके उसको उपर से नीचे या नीचे से उपर बहुत धीरे धीरे करते हैं हमें पूरी कोशिश करनी होती है कि इस संचालन में किसी भी प्रकार के जटके ना आए कैमरा को अलग-अलग दिशा में हम तभी घुमाते हैं जब इसके अलावा हम किसी और तरीके से शॉट ना ले पाएं इसका इस्तेमाल सीमित तरीके से ही करना चाहिए जूम कैमरा में जो लेंस होता है वो कैमरा से सामान या दूरी पर देखने वाली वस्तू को पास से भी दिखा सकता है इसे हम जूम कहते हैं हर कैमरे में जूम का विकल्प होता है जिसके द्वारा हम इसका प्रयोग कर सकते हैं जूम के विकल्प से हम किसी चीज को या वस्तू हो उसको बड़ा और साफ दिखा सकते हैं अगर हमें बहुत पास वाला शॉट लेना है जैसे अगर हमें दीदी को खेत में काम करते हुए दिखाना है लेकिन कुछ रुकावट के कारण हम आगे नहीं बर सकते और दूर से लेने पर वो बहुत साफ नहीं आएगा तब हम कैमरे में स्थित जूम के विकल्प का प्रयोग कर सकते हैं और अपना शॉट ले सकते हैं या फिर कोई चीज बहुत पास से दिखानी हो जैसे के बीज, सबजी, फल पर कैमरा और पास ना ले जा सकते हो तब हम जूम का प्रयोग कर सकते हैं जब रिकॉर्डिंग हो रही हो तब हमें जूम का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और कोशिश ये करनी चाहिए कि हम अपने विशय के पास कैमरा ले कर जाएं तो आपने इस वीडियो में देखा और समझा कि कैमरा को किस तरह रखा जा सकता है घुमाया जा सकता है मोडा जा सकता है वीडियो में दिये गए उदाहरन आपकी समझ के लिए हैं याद रखिए कैमरे का हर संचालन आपके वीडियो के लिए आपकी कहानी के लिए बेहत जरूरी है इनका सोच समझ कर इस्तेमाल करें धन्यवाद, नमस्कार कर दोजजबए रुटे katrin करें धन्यवाद, नमस्कार आपकी को कि